Hello everyone, welcome to genique education. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। ट्रैफिक इंजीनियरिंग टॉपिक आपका चल रहा है जिसमें काफ़ी सारी चीज़ें आपकी कवर हो चुकी हैं। हम लोग ट्रैफिक कंट्रोल रेगुलेशंस पढ़ रहे थे और उसमें आज हमें ट्रैफिक जो सिग्नल है उसके डिज़ाइन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं उनको देखने एक एक करके। तो बहुत ही ध्यान से आप लोग को आज पूरा पढ़ना है और कॉपी पेन लेकर के बैठ जाइए जल्दी से जल्दी। लेक्चर को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम ग्रुप्स में, और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से जल्दी। तो चलते हैं हम लोग अपने लेक्चर की तरफ। टॉपिक है आपका एलिमेंट्स, <clears throat> कौन कौन से एलिमेंट्स आपके यूज होते हैं डिजाइन में, ठीक है। देखिए element use in the design of traffic signals, ठीक है। तो फर्स्ट है आपका यहाँ पे साइकिल लेंथ। क्या है आपका? Cycle length. ओके, देखिए साइकिल लेंथ में जो है आपका क्या हुआ है आपका साइकिल लेंथ में आपका क्या है ये कि it is a time interval between क्या है green to next time green start. इसका मतलब ये है कि जब आप ट्रैफिक में जाते हो, ठीक है, ट्रैफिक सिग्नल बना होता है, तो जो ग्रीन लाइट है, ठीक है, एक बार ब्लिंक कर रही है, ठीक है, हो रही है, ठीक है, स्टार्ट है, फिर दोबारा से जब ये ग्रीन ग्रीन लाइट इसमें शो होती है, ठीक है, तो वही जो टाइम है फर्स्ट से सेकंड ग्रीन टाइम के स्टार्ट होने में, उसी को हम बोलते हैं क्या, साइकिल लेंथ। अब इसमें होता क्या है, ग्रीन के बाद फिर अपना रेड आता है, रेड, ग्रीन के बाद येलो, रेड, फिर फिर येलो, फिर तब ग्रीन, ठीक है। तो उस वजह से क्या है कि ये उसके बीच में जितना टाइम लगा वही हमारा आपका क्या साइकिल लेंथ, ठीक है। इसमें होता क्या है, ग्रीन के बाद फिर से एक बार एम्बर जलता है लाइट, क्यों? इसलिए कि जो व्हीकल्स आपके क्या होते हैं रोड से आगे बढ़ चुके हैं लेकिन इंटरसेक्शन तक आया क्रॉस भी नहीं किए, तो उनके लिए येलो लाइट, फिर इसके बाद फिर तब आता है रेड लाइट, और रेड लाइट खत्म होने के बाद, ठीक है, फिर फिर तुरंत ही पाँच सेकंड पहले से ही आपका येलो भी जलने लगता है, शो होने लगता है, और उसके बाद आपका ग्रीन फिर आ जाता है। तो ये जो है इस, इसी को बोलते हैं क्या, साइकिल लेंथ। क्या है आपका time interval between green to next time green starts. Okay, फिर दूसरा अगर हम लोग बात करें, ठीक है, दूसरे टर्म की, तो इंटरवल है इसमें, ठीक है। अब ये क्या है कि ये <clears throat> एक चेंजेस है वन स्टेज से अनदर स्टेज में जो चेंज होता है। अब वो स्टेज कौन सी है, रेड से या एम्बर में, या ग्रीन से एम्बर में, एम्बर से रेड में, रेड से एम्बर, एम्बर से ग्रीन, यही जो एक स्टेज से दूसरे स्टेज में जो चेंजेस आ रहे हैं यही है आपका क्या इंटरवल। और उसी को दो तीन पार्ट में डिवाइड किया, तीन लाइट है तो तीन पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। ओके, देखिए फर्स्ट है आपका क्या, चेंज इंटरवल। चेंज इंटरवल में क्या है, ठीक है, इसी को हम लोग एम्बर टाइम भी बोलते हैं या येलो टाइम भी बोलते हैं, ठीक है। मैंने बताया ना कि येलो कलर को हम यहाँ पे, यहाँ जो कलर होता है वो येलो एग्जाम एग्जैक्ट नहीं, वो एम्बर कलर होता है, तो एम्बर ही उसका नाम है, ठीक है।
बट अपने समझने के लिए, लोगों को समझने के लिए हम क्या कर देते हैं, येलो टाइम भी इसको बोल देते हैं। तो इसका मतलब क्या है, चेंज इंटरवल क्या है आपका, it indicates the time interval between green and red, यानी कि लाल और हरे जो इंडिकेटर है उनके बीच का जो आपका टाइम इंटरवल है उसी को ये दिखाता है। ओके, यानी कि आपका क्या है, एम्बर टाइम, रेड और ग्रीन जो आपके सिंबल, सिग्नल है, ठीक है, उनके बीच का जो टाइम है उसका टाइम इंटरवल है उसको शो कर रहा है, उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, चेंज इंटरवल, या नॉर्मली समझने के लिए हम क्या बोल सकते हैं, येलो टाइम। ओके, फिर बात करते हैं आपका क्लियरेंस इंटरवल की। क्लियरेंस इंटरवल क्या है यहाँ पे, या इसको हम क्या बोलते हैं, ऑल रेड टाइम, यानी कि ट्रैफिक लाइट जब जिस भी समय सिर्फ और सिर्फ रेड रहती है, ओके, तो वो पूरा काउंट कर लेना है, या और रेड करते क्यों है, ठीक है, रेड करते क्यों है ये भी बता दिया है इसने कि it is use to clear the vehicle at intersection, यानी कि इंटरसेक्शन पे जो व्हीकल है उनको क्लियर करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, रेड लाइट या चेंज क्लियरेंस इंटरवल या रेड लाइट रेड सिग्नल जो है उसको ऑन वो ऑन रहता है, ठीक है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, clearance interval. Okay, clearance interval या all red time. All red time किस काम में आता है कि रोड जो है उसको क्लियर करने के लिए, इंटरसेक्शन पे जो रोड है उसको क्लियर करने के लिए। ओके, थर्ड है आपका क्या, ग्रीन इंटरवल। क्या है, ग्रीन इंटरवल, ठीक है। देखिए अब ये भी नाम से क्लियर है कि जितनी भी टाइम तक आपका ग्रीन लाइट जल रहा है, ठीक है, दिख रहा है, वो आपका क्या हो जाएगा, ग्रीन इंटरवल। देखिए it is the actual duration for which green light of traffic is turn on, यानी कि जितने भी टाइम के लिए, जितने भी टाइम के लिए एक लेन में, ठीक है, एक बार में आपका ग्रीन लाइट जल रही है, वही हो गया आपका क्या, ग्रीन इंटरवल। ओके, अब देखिए, अब अगर आपसे बात किया जाए टोटल साइकिल लेंथ की, मैंने अभी यही बताया था ना कि पूरा आपका क्या है, साइकिल लेंथ है, तो अगर टोटल साइकिल लेंथ की बात की जाए तो क्या हुआ यार, एक तरह से यहाँ पे green interval plus red interval, यानी कि ये आपका रेड टाइम या रेड इंटरवल भी बोल सकते हैं, ठीक है, रेड इंटरवल, और आपका है प्लस में चेंज इंटरवल, या इसी को हम लोग बोल सकते हैं एम्बर टाइम या येलो टाइम, ठीक है, या ग्रीन टाइम, रेड टाइम और येलो टाइम भी कहीं पे हो सकता है, लिखा हुआ आपको मिल जाए तो कंफ्यूज नहीं होना है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा एसएससी में कि what is the total cycle length, ठीक है, तो आप लोग लिख दोगे ग्रीन इंटरवल, रेड इंटरवल और क्या चेंज इंटरवल, आपको टिक करना है, ठीक है, लिखना नहीं है आपको, टिक करना है। और ये चीज आप देख ही रहोगे तो एकदम आपको याद रहेगा, तुरंत के तुरंत आप टिक करके अपना समय बचा लोगे। और मैं बताता हूँ ना कि आपके पास 200 क्वेश्चन 2 घंटे हैं, तो जरूरी नहीं सारे के सारे क्वेश्चन ऐसे हो जो 2 सेकंड में या 5 सेकंड में हो जाए, तो कुछ तो क्वेश्चन पर टाइम देना पड़ेगा। तो यही जो टाइम आप बचाओगे ना, ये दूसरे सब क्वेश्चन में काम आ जाएंगे। फिर आपका जो एग्जाम होता नहीं कि निकलता नहीं है, जब यहाँ टाइम बचा तो वो टाइम दूसरे टफ क्वेश्चन दोगे, वो भी सही ये भी सही, बस आपका काम हो जाएगा। ओके, तो ये हो गया आपका आपका साइकिल लेंथ और इंटरवल। इंटरवल में आपका चेंज इंटरवल, क्लियरेंस इंटरवल और green interval. Total cycle length का फॉर्मूला क्या बना, ग्रीन इंटरवल, रेड इंटरवल और चेंज इंटरवल। ओके, अब इसके बाद आपका है, देखिए इसके बाद आपका है यहाँ पे फेज, ठीक है, फेज बात करते हैं। देखिए फेज क्या है कि जो क्लियरेंस इंटरवल है, ठीक है, और ग्रीन इंटरवल, यानी यह कह सकते हैं ग्रीन टाइम और रेड टाइम, इनको अगर हम सम कर दें तो क्या बन जाता है, ये फेज बन जाता है, ठीक है। क्या है ये, फेज है, ठीक है। तो एक फेज में, ठीक है, ग्रीन इंटरवल और रेड इंटरवल जो जितना टाइम लग रहा है, ठीक है, वही आपका क्या हो जाता है, फ्री फेज, ठीक है। अब इसके बाद देखिए लॉस टाइम, ठीक है, फोर्थ आपका है लॉस टाइम, लिखते जाइए इसको, ठीक है। लॉस टाइम आपका है, देखिए लॉस टाइम में क्या है कि ये क्या करता है, देखिए ये <clears throat> देख लीजिए, it indicates the time for which intersection is not utilise for any movement, यानी कि जो आपका इंटरसेक्शन है वो किसी भी मूवमेंट के लिए यूटिलाइज नहीं हो रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, थोड़ा इसको समझते हैं हम लोग कि ऐसा क्यों हो रहा है कि इंटरसेक्शन जो है वो यूटिलाइज नहीं हो रहा है। मान लेते हैं आपका ये रोड है, ठीक है, देखिए यहाँ पे आपका आइलैंड बना हुआ है। अब क्या हो रहा है कि इधर का व्हीकल जो है, ठीक है, इधर का व्हीकल जो है वो रुका हुआ है, ठीक है। जब इधर लाइट आपका जो ग्रीन होता है, ठीक है, सिग्नल जब आपका ग्रीन होता है, तो ग्रीन जब हुआ तो गाड़ियाँ बढ़ने में जो एक एक सेकंड, आधा सेकंड, दो सेकंड, डेढ़ सेकंड कुछ लग गया, ठीक है, गाड़ियाँ आगे जाने में, व्हीकल्स को पास होने में जो थोड़ा सा, या ड्राइवर जो है गाड़ी स्टार्ट करने में फिर आगे बढ़ने में ये जो टाइम लग जाता है, ठीक है, इसी को बोलते हैं क्या आपका लॉस्ट टाइम, ठीक है, टाइम लॉस्ट हुआ ना। और ये दो टाइप का होता है, एक तो आपका होता है स्टार्टअप लॉस टाइम, दूसरा आपका clearance loss time. Startup loss time में क्या होता है कि एक तो जब गाड़ियाँ आपकी रुकी हुई है, ठीक है, वो लॉस टाइम हो गया आपका, ठीक है, जब आप बढ़े, ठीक है, गाड़ी रुकी है आपकी, व्हीकल आपका रुका है, और जब आप बढ़ते हैं रोड की तरफ, ठीक है, मतलब आगे अपने डायरेक्शन की तरफ, तो वो जो टाइम स्टार्ट किए फिर बढ़े तो उतने में एक दो सेकंड जो गया वो आपका स्टार्टअप लॉस टाइम है। इसको हम शो करते हैं टी सफिक्स में एस एल, यानी कि स्टार्टअप लॉस टाइम, ठीक है, टी से आपका टाइम है। और दूसरा आपका क्या है, clearance loss time. Clearance loss time यानी कि जब आप क्या करते हो, ग्रीन लाइट जब उसके बाद फिर येलो लाइट ऑन होती है, येलो सिग्नल, फिर उसके बाद रेड, तो ग्रीन के बाद जब येलो आता है, ठीक है, किसके बाद, ग्रीन के बाद येलो जब आता है, उसके बाद रेड आता है, तो ग्रीन होता क्या है कि जो गाड़ियाँ निकल चुकी हैं इस जगह से आगे निकल चुकी हैं, तो ये होता है कि ये इसको क्रॉस करके आगे इधर या इधर जिधर भी जाना अपना वो जा सके, तो उस टाइम पे, ठीक है, ये क्लियरेंस इंटरवल जो है, यानी कि जो येलो लाइट जब ऑन है और जितने लोग तब तक में निकल रहे हैं, पास हो रहे हैं, तो दूसरी तरफ के लोग रुके रहते हैं, तो ये हो जाता है आपका क्या, क्लियरेंस लास्ट टाइम, यानी कि क्लियरेंस होने का, रोड के इंटरसेक्शन के क्लियर होने का वेट कर रहे हैं, तब इधर से गाड़ी इधर मूव करेगी या इधर वाले जो भी जहाँ पे जाना है। तो ये हो जाता है क्या आपका स्टार्टअप लॉस्ट टाइम और दूसरा क्लियरेंस लॉस्ट टाइम। ओके, तो ये हो गया आपका क्या लॉस्ट टाइम। फिर फिफ्थ आपका क्या है, इफेक्टिव ग्रीन टाइम। देखिए ये क्वेश्चन आपका आता है एग्जाम में कभी कभी, ठीक है, बस फॉर्मूला आपसे पूछ लेता है, तो फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है हर चीज का। देखिए इसमें क्या होता है आपका, देखिए इफेक्टिव ग्रीन टाइम, यानी कि इसको शो करते हैं जी सफिक्स में आई से, ठीक है। It is the actual time available for vehicle to cross the intersection, यानी कि क्या है कि ये ग्रीन जो सिग्नल होता है, ठीक है, वही तो एक्चुअल टाइम है हमारे पास, वही जो टाइम होता है उसी में हमें क्या होता है, अपने व्हीकल को इंटरसेक्शन से पास करा लेना होता है, ठीक है। इतने ही टाइम हमको मिलते हैं व्हीकल को, अपनी गाड़ी को, बाइक को, कार को पास कराने में इंटरसेक्शन से, ठीक है। तो इसीलिए इसको बोलना है इफेक्टिव ग्रीन टाइम। लेकिन क्या है कि इस इफेक्टिव ग्रीन टाइम में जो अभी हमने पढ़ा ना ये लॉस टाइम, ये माइनस हो जाता है। जैसे हम मानते हैं आपका जो ग्रीन लाइट है वो थर्टी सेकेंड के लिए ऑन होती है और ये आपका लॉस टाइम इसमें दो दो सेकेंड या कह सकते हैं इसको हम 1.5 सेकेंड और इधर 1.5 सेकेंड ये हमारा लॉस्ट हो गया, ठीक है, इसको ठीक है 1.5, तो दोनों का अगर प्लस करते हैं लगभग तीन सेकेंड आपका लॉस्ट हो गया, ठीक है। और ये इसमें से एक तरह से माइनस हो जाएगा, तो इफेक्टिव ग्रीन टाइम आपका कितना है, सत्ताईस सेकंड, ठीक है। एक्चुअल जो आपको दिख रहा था वो थर्टी सेकंड था, लेकिन एक्चुअल जो मतलब इफेक्टिव क्या है, जितने में वाकई में आप ग्रीन लाइट तो आपको तीस सेकंड के लिए जल रही है, लेकिन आपकी व्हीकल जो पास हो रहे हैं वो सिर्फ सत्ताईस सेकंड के लिए। ये क्या बाकी किसमें चलेगी, स्टार्टअप और क्लियरेंस में। यही है आपका क्या effective green time, it is the actual time available for vehicle to cross the intersection. अब इसका फॉर्मूला है, देखिए फॉर्मूला आपका क्या है, G I equal to capital G suffix में आई प्लस ए सफिक्स में माइनस टी सफिक्स में एल। यहाँ पे जी सफिक्स में आई क्या है, एक्चुअल ग्रीन टाइम, यानी कि जो ये मैंने लिखा है अभी आपको समझाने के लिए तीस सेकेंड, ठीक है। ए क्या है आपका एम्बर टाइम, ए आपका एम्बर टाइम यानी कि आपका जो येलो लाइट जल रही है वो भी तो काउंट होता है ना, उसमें भी तो आप पाँच सेकंड के लिए या तीन सेकंड के लिए जितनी भी येलो लाइट जल रही है वो भी तो आपका काउंट हो जाता है पाँच सेकंड पहले और बाद में। लेकिन स्टार्टअप में स्टार अरे लॉस्ट टाइम में स्टार्टअप लॉस्ट टाइम और क्लियरेंस लॉस्ट टाइम ये दोनों माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे कि मान लेते हैं ग्रीन टाइम आपका तीस सेकंड था और येलो लाइट भी आपका, ठीक है, कुछ क्या है आपका, कुछ आपके कुछ सेकंड के लिए है, ठीक है, पाँच सेकंड तीन सेकंड दोनों मिला लेते, मान लेते पाँच और पाँच दोनों आगे पीछे है तो चालीस, और उसमें से ये जब आपका स्टार्टअप और क्लियरेंस लॉस टाइम आप माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा आपका ये माइनस होके जो भी आपका टाइम आएगा। एक तरह से एग्जाम्पल के तौर पे इसको समझिए, ओके, बिल्कुल भी पेन लेने की जरूरत नहीं है, बहुत सिंपल चीज है, ठीक है। आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है। देखिए फॉर्मूला आप याद रखते जाइए, <laughs> क्या है आपका G I equal to G I plus A I minus T L, यानी कि ग्रीन लाइट, ग्रीन टाइम और एम्बर टाइम और आपका ये स्टार्ट, सॉरी लॉस टाइम, क्योंकि लॉस टाइम हम दोनों जोड़ रहे हैं ना आपका स्टार्टअप और क्लियरेंस दोनों। तो यहाँ पे ये चीज आपका क्लियर हो गया, ठीक है। ये हो गया क्या आपका इफेक्टिव ग्रीन टाइम। अब देखिए इसके बाद अब हम लोग चलते हैं किस पे, नेक्स्ट आपका है क्या, लेन कैपेसिटी। क्या है आपका लेन कैपेसिटी। देखिए लेन कैपेसिटी में क्या है कि जो आपका व्हीकल है, ठीक है, उसकी लेन कैप, सॉरी जो लेन है उसमें वॉल्यूम एक तरह से दिखाना है, लेन कैपेसिटी दिखानी है, ठीक है। तो क्या है यहाँ पे देखिए, इसमें क्या है कि अगर every vehicle require N second time headway and assume signal is always, यानी कि एन सेकंड टाइम हेडवे चाह रहा है हर एक व्हीकल को, और मान लेते हैं एज्यूम कर लेते हैं कि जो सिग्नल है हर समय ग्रीन है, हर समय ग्रीन है, यानी कि पूरे टाइम ग्रीन आपका सिग्नल बना हो, कोई रेड कोई येलो कुछ हो ही नहीं रहा है, ठीक है। तो N time, N second time headway है, टाइम हेडवे का मैंने, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं तो सैचुरेशन कैपेसिटी क्या हो जाएगी, S equal to thirty six hundred by H. क्या है आपका S equal to thirty six hundred by H, okay. अब देखिए यहाँ पे <clears throat> और ग्रीन रेशियो, ग्रीन रेशियो क्या है यहाँ पे, ग्रीन रेशियो इक्वल टू आपको क्या है, जी आई अपॉन सी नॉट, ठीक है, सी सफिक्स में नॉट, ठीक है। ये आपका क्या है, ग्रीन रेशियो, ग्रीन रेशियो, ठीक है। देखिए ट्रैफिक कैपेसिटी अब क्या हो जाएगा, मान लेते हैं traffic capacity of a lane, या इसी को हमने यहाँ पे लिख दिया लेन कैपेसिटी, ठीक है, क्योंकि ये आपका हेडिंग क्या था लेन कैपेसिटी। तो क्या है traffic capacity of a lane equal to क्या हो जाएगा, saturation capacity into green ratio, क्या है ये इनटू ग्रीन रेशियो, ठीक है। तो लेन कैपेसिटी आपका क्या, मतलब फॉर्मूला क्या बना एक तरह से, ये traffic capacity of a lane क्या बना आपका ये एस इंटू क्या है, एस इंटू जी आई, ठीक है, जी आई अपॉन सी नॉट, ठीक है। ये क्या बन गया आपका लेन कैपेसिटी, ठीक है। एक बार इसको फिर से लिख देते हैं, क्या आपका लेन कैपेसिटी क्या बना, S into G I upon C naught, ये आपका क्या बन गया लेन कैपेसिटी, ठीक है। यही है और ये आपको याद रखना है, इसको आप पहले ही पढ़ चुके हो, ठीक है। यहाँ नई चीज क्या है, ग्रीन रेशियो, लेन कैपेसिटी को सैचुरेशन कैपेसिटी से मल्टीप्लाई, लेन कैपेसिटी कैसे आएगी, सैचुरेशन कैपेसिटी और ग्रीन रेशियो को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका ये आ जाएगा। अब यहाँ पे जी आई क्या है बताइए, इफेक्टिव ग्रीन टाइम अभी जस्ट इसके पहले बताया था।
सी नॉट आपका साइकिल लेंथ, ठीक है, टोटल साइकिल लेंथ। इसके पहले जो आपने अभी पढ़ा था साइकिल लेंथ, फर्स्ट टॉपिक अभी का लेक्चर का जो था वही आपका क्या है, साइकिल लेंथ, ठीक है। और इसके बाद क्या है, इसमें देखिए एक चीज ये है कि अगर जी आई आपके सी नॉट के बराबर हो जाए, ये यहाँ पे ऐसे लिखा है, ठीक है, जी सफिक्स में आई सी नॉट है, ठीक है, देखिए यहाँ पे लिखे G I equal to C naught, then green ratio will be equal to किसके हो जाएगा, वन, ठीक है। ग्रीन रेशियो जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, अगर ये जी आई और सी नॉट बराबर हो जाए तो क्या हो जाएगा, जी आई अपॉन सी नॉट या जी आई अपॉन, इसको जी आई ही लिख देंगे, ये आपस में कट जाएगा तो कितना आएगा, वन। ग्रीन रेशियो कितना आया, वन, ठीक है। अगर ग्रीन रेशियो वन है अगर लिखा है, then green ratio will be equal to one and lane capacity will be maximum, यानी कि उस टाइम पे जब जी आई और सी नॉट इक्वल हो जाएँगे तो लेन आपका ग्रीन रेशियो वन हो जाएगा और उस टाइम पे आपका लेन कैपेसिटी सबसे ज्यादा होगा, मैक्सिमम होगा। ओके, अब इसमें क्या है कि इसमें कोई लॉस टाइम नहीं है, आपका टाइम लॉस इसमें बिल्कुल नहीं होता। जो लॉस टाइम अभी आपने इसके पहले पढ़ा था, ठीक है, क्या था लॉस टाइम आपका टीएल, और कोई भी रेड टाइम नहीं है, कोई भी रेड टाइम इसमें नहीं है, कोई लॉस टाइम नहीं है। आपकी ट्रैफिक कैपेसिटी मैक्सिमम रहेगी कब, जब आपका जी आई अपॉन सी नॉट, ठीक है, सी नॉट इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, यानी G I equal to C naught हो जाएगा। ओके, तो ये हो गया आपका क्या, लेन कैपेसिटी, ठीक है। अब इसके बाद आपका क्या है, देखिए इसके बाद आपका फिर यहाँ पे ये चीज आपका फिनिश होता है, ठीक है। इसके बाद आपका देखते हैं कुछ चीजें हम लोग, ठीक है, कौन कौन से मेथड है सिग्नल को डिजाइन करने के लिए, ठीक है। देखिए कौन कौन से मेथड है आपके सिग्नल को डिजाइन करने के लिए, यहाँ पे लिखते हैं आप लोग, हम लोग methods for design of signal, ठीक है, method for design of signal, कौन कौन से मेथड है सिग्नल की डिजाइनिंग के लिए। ओके, देखिए फर्स्ट तो आपका है ट्रायल साइकिल मेथड, क्या है, ट्रायल साइकिल मेथड, ठीक है, ट्रायल साइकिल मेथड। दूसरा आपका क्या है, अप्रॉक्सीमेट मेथड, क्या है, अप्रॉक्सीमेट मेथड, ठीक है, अप्रॉक्सीमेट मेथड। थर्ड आपका क्या है, वेबस्टर मेथड, वेबस्टर मेथड, ठीक है। अब फोर्थ आपका क्या है, फोर्थ है आपका I R C method, यानी कि इंडियन रोड कांग्रेस ने जो अपना नियम दिया है, ठीक है, जो भी मेथड दिया है, तो ये चार आपके मेथड है, ठीक है, क्या है, चार आपके मेथड हैं, ठीक है। इसमें से आपका, ठीक है, फर्स्ट बात करते हैं हम लोग किसकी, ट्रायल साइकिल मेथड की, किसकी, ट्रायल साइकिल मेथड के यही चार मेथड होते हैं आपके, ठीक है। देखिए फर्स्ट हम लोग बात करते हैं किसकी, ट्रायल साइकिल मेथड की।
हेडिंग डाल लीजिए आप लोग। फर्स्ट है आपका ट्रायल साइकिल मेथड, ठीक है, इस मतलब कि सिग्नल के डिजाइनिंग में ये मेथड आपका यूज होता है, ठीक है। लिखिए यहाँ पे इसके आगे, ठीक है, देखिए इसमें क्या होता है, इन दिस मेथड लिखते हैं, इन दिस मेथड, ठीक है, green time is calculated, green time is calculated, is calculated, green time is calculated on the basis of, क्या है आपका, on the basis of, on the basis of, on the basis of traffic volume, on the basis of traffic volume. क्या है आपका ट्रायल साइकिल मेथड में कि इस मेथड में जो आपका ग्रीन टाइम है, ठीक है, वो कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, green time is calculated on the basis of traffic volume, यानी कि आपके पास मान लीजिए ये चौराहा है, ठीक है, अब हमें देखना है कि किस तरफ से कितनी गाड़ियाँ आ रही हैं, इधर से कितनी गाड़ी इधर को जा रही हैं, इधर से गाड़ी कितनी इधर को जा रही है, और इस तरफ से इधर, इस तरफ से इधर कितना वॉल्यूम है, ट्रैफिक का वॉल्यूम कितना है पर आवर हम लोग देख लेंगे, या जैसे भी, ठीक है, पर डे के हिसाब से, ठीक है, या डायरेक्शन के हिसाब से, और उसके हिसाब से आपको ट्रायल साइकिल मेथड में, यानी कि देखिए एक तरह से ये ट्रायल है जिसमें हम देख लिए किस तरफ से ज़्यादा है, हर जगह पे हर चौराहे पे अलग होगा, तो उसके हिसाब से आपको ग्रीन टाइम देना है, कहीं पे 30 सेकंड, कहीं 15 सेकंड, कहीं 20 सेकंड, कहीं 40 सेकंड, जैसे भी जिस जगह की ट्रैफिक वॉल्यूम हो उसके हिसाब से हम क्या करेंगे, इसमें ट्रायल साइकिल मेथड में हम ग्रीन टाइम देते हैं। तो इसीलिए क्या लिख दिया, in this method green time is calculated on the basis of traffic volume, ठीक है। अब देखिए ये हो गया क्या आपका ट्रायल साइकिल मेथड। दूसरा आपका क्या है, देखिए दूसरा मैंने आपको बताया था क्या, अप्रॉक्सीमेट मेथड। क्या है, अप्रॉक्सीमेट, अप्रॉक्सीमेट मेथड, ठीक है। देखिए अप्रॉक्सीमेट मेथड में क्या है, अप्रॉक्सीमेट मेथड जो है आपका, इसमें हम लोग लिखते हैं, देखिए इन दिस मेथड लिख दिया, इन दिस मेथड, ठीक है, क्या है आपका साइकिल लेंथ जो है आपका, क्या है, cycle length, cycle length depends upon, ठीक है, साइकिल लेंथ, ठीक है, डिपेंड, यहाँ पे इसको हटा, sorry, cycle length depends upon on the, इसको लिख देते हैं, sorry, on the pedestrian, pedestrian time, pedestrian time to, to cross the road and traffic volume and traffic volume. देखिए इसमें आपका क्या है अप्रॉक्सीमेट मेथड में कि हमें क्या करना है, जो साइकिल लेंथ है, साइकिल लेंथ वही अभी आपने देखा था, साइकिल लेंथ क्या थी, green time plus yellow time या एम्बर टाइम प्लस आपका रेड टाइम, ठीक है। तो ये जो टोटल साइकिल लेंथ है, ठीक है, किस पे डिपेंड कर रही है, पेडेस्ट्रियन पे, ठीक है, पेडेस्ट्रियन टाइम पे, ठीक है, यानी कि जो आप क्रॉस कर रहे हो रोड को उस पे, और pedestrian time to cross the road and traffic volume, यानी कि अभी आपने क्या देखा था ट्रायल साइकिल मेथड में सिर्फ हम क्या कर रहे थे, ग्रीन टाइम किस पे, ट्रैफिक वॉल्यूम पे डिपेंड कर रहा था हमारा, लेकिन अप्रॉक्सीमेट मेथड में क्या है हमारा साइकिल लेंथ हमारा जो डिपेंड करे किस पे, पेडेस्ट्रियन टाइम को भी हमने इसमें कैलकुलेट किया है, ठीक है, इसीलिए इसका नाम क्या है, अप्रॉक्सीमेट मेथड, ठीक है, क्योंकि जरूरी नहीं हर जगह, ठीक है, कितना किसको टाइम लग रहा है, ये सारे पेडेस्ट्रियन टाइम या ट्रैफिक वॉल्यूम भी कम ज्यादा होता है, तो उसके हिसाब से हमने यहाँ पे अप्रॉक्सीमेशन में जो भी वहाँ पे बना जिस जगह पे जैसे सिचुएशन थी उसके हिसाब से साइकिल लेंथ प्रोवाइड कर देते हैं, ग्रीन टाइम जितना देना हो या रेड टाइम जितना देना हो या फिर आपका एम्बर टाइम या येलो टाइम। ओके, अब इसके बाद आपका है थर्ड वेबस्टर मेथड। क्या है आपका, वेबस्टर, वेबस्टर मेथड, ठीक है। अब देखिए वेबस्टर मेथड जो है आपका ना, ये थोड़ा सा बड़ा है और इम्पोर्टेंट। देखिए आपका वेबस्टर मेथड जो है, ठीक है, वेबस्टर मेथड आपका थर्ड है, ठीक है। थर्ड ये क्या होता है, वेबस्टर मेथड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इससे क्वेश्चन आता है आपका कभी कभी एग्जाम में, तो इसके बारे में एक एक करके हम लोग इसके बारे में देखते हैं। देखिए सबसे मेन चीज ये है कि ये तो ये जो है मेथड सबसे ज्यादा आपके यूज में आता है, जिसको लिख देते हैं मोस्ट रेशनलाइज्ड, क्या है, मोस्ट रेशनलाइज्ड मेथड, ठीक है, क्या हो जाएगा, for design of, most rationalised method for design of क्या आपका ट्रैफिक, ट्रैफिक सिग्नल, ठीक है, most rationalised method for design of traffic signal, ठीक है। दूसरा क्या है कि it is in this method, देखिए in this method, in this method optimum, optimum cycle length, optimum cycle length is calculated, is calculated on the basis of, क्या है, on the basis of on the basis of minimum, on the basis of minimum delay, यानी कि इसमें क्या है, हमारा जो ऑप्टिमम साइकिल लेंथ है वो कैसे हम कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं, उसके जो मिनिमम डिले हो रहा है, ठीक है, उसके हिसाब से हम क्या कर रहे हैं, वेबस्टर मेथड में हम ट्रैफिक सिग्नल के डिजाइनिंग कर रहे हैं। अब इसमें क्या है, ऑप्टिमम साइकिल टाइम होता क्या है, देखिए लिखते हैं यहाँ पे क्या, optimum, optimum cycle time formula आप लोग देखिए, देखिए क्या है आपका C naught equal to one point five L, ठीक है, प्लस फाइव, फाइव अपॉन में आपका क्या आ जाएगा वन माइनस वाई। ये है आपका क्या ऑप्टिमम साइकिल टाइम, ठीक है। ऑप्टिमम साइकिल टाइम आपको क्या है one point five L plus five upon one minus Y. अब यहाँ पे क्या है, एल आपका क्या है total time loss, total time loss, और आपका वाई क्या है यहाँ पे, वाई है आपका Y A plus Y B, क्या है Y A plus Y B, और वाई ए क्या है, ठीक है, वाई ए क्या है आपका, वाई ए है आपका Q A upon S A comma यहाँ पे लगाइए वाई, ठीक है, वाई बी क्या है आपका Q B upon S B, ठीक है। अब देखिए वाई पता चल गया क्या है, Y A plus Y B, ठीक है, वाई ए क्या है Q A upon S A, और वाई बी क्या है Q B upon S B. अभी Q A, Q A, Q B और एस ए एस बी है क्या, देखिए यहाँ पे लिखते हैं क्यू ए, ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं इसको, क्या है आपका ये Q A and Q B, क्या है आपका ये नॉर्मल फ्लो, ठीक है, क्या है normal flow in road, normal flow in road in vehicle per hour per lane, normal flow in road in vehicle per hour per lane. और एस ए और एस बी क्या है, S A and S B equal to saturation flow, क्या है saturation, saturation flow in road in vehicle per hour per lane, क्या है व्हीकल पर आवर पर लेन, ठीक है। देखिए ये है आपका क्या वेबस्टर मेथड, ठीक है। देखिए आपका इसमें क्या आता है कि एक तो ये मोस्ट रेशनलाइज मेथड है, ठीक है। कभी अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सा सबसे ज्यादा यूज होने वाला मेथड है सिग्नल डिजाइनिंग में, तो आप क्या बताओगे, आंसर करोगे वेबस्टर मेथड, ठीक है। It is the most rationalise method, ठीक है, और design of traffic signal. और क्या है, in this method optimum cycle length is calculated on the basis of minimum delay. Optimum cycle आपका क्या है, ऑप्टिमम साइकिल टाइम क्या है आपका, यहाँ पे C naught is one point five L plus five point one minus Y, Y यहाँ पे क्या है Y A plus Y B, L आपका क्या है टोटल टाइम लॉस, ठीक है, या इसको जिसको जो आप लोग देखते हैं ना लॉस टाइम पढ़े थे टी सफिक्स में एल, ठीक है, उसको यहाँ से एन से मल्टीप्लाई करना है प्लस आर या एल लिखना है, ठीक है। ये हो जाता है फॉर्मूला उसका। और यहाँ पे वाई इस ए क्या है, Q A upon S A, और वाई बी क्या है, Q B upon S B. Q A and Q B क्या है, normal flow in road in vehicle per hour per lane, और एस एंड एस बी क्या है, saturation flow in road in vehicle per hour per lane. Okay, अब देखिए यहाँ पे आपका क्या है, इसके बाद इसके बाद आपका है फोर्थ मेथड क्या है आपका, I R C method. क्या है, I R C method, ठीक है। देखिए I R C method में क्या है आपका, I R C method देखते हैं यहाँ पे, लिखिए it is the क्या है, it is the combination, क्या है आपका, combination of, combination of approximate, क्या है, approximate, approximate method and approximate method and Webster method. क्या है आपका, वेबस्टर मेथड, यानी कि जो आपका सेकंड और थर्ड आपने पढ़ा उसी का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। It is the combination of approximate method and Webster method. यहाँ पे लिखते हैं आप क्या, it involves, क्या है आपका ये, it involves, it involves two steps, it involves two steps, ठीक है। फर्स्ट है यहाँ पे लिखते हैं स्टेप वन, स्टेप वन इसमें क्या करना है आपको, देखिए इसमें आपको करना है कैलकुलेट, लिखते हैं यहाँ पे calculate cycle length, calculate cycle length by approximate method. किससे, approximate method, calculate cycle length by approximate method, ठीक है। और दूसरा आपका क्या है, स्टेप टू, इसमें क्या करना है, check, check cycle length, check cycle length by क्या करना है आपको, I R C by Webster and I R C method, ठीक है। ये है आपका क्या, I R C method. इसमें क्या करना है आपको, ये एक तो ये कॉम्बिनेशन था किसका, अप्रोक्सीमेट मेथड और वेबस्टर मेथड का। इसमें दो स्टेप होते हैं, आपको साइकिल लेंथ कैलकुलेट करना है किससे, अप्रोक्सीमेट मेथड से, और स्टेप टू में आप वही साइकिल लेंथ को चेक करते हो, ठीक है, जो चेक, अ, गाइडलाइंस दी गई हैं, ठीक है, आईआरसी ने, ठीक है, उसके हिसाब से हम चेक करते हैं और वेबस्टर मेथड के हिसाब से वेब दोनों हम निकाल करके साइकिल लेंथ चेक करते हैं, ठीक है। तो उससे आता है आपका क्या, आईआरसी मेथड का सिग्नल, design ऑफ सिग्नल, यानी कि सिग्नल के डिजाइनिंग का तरीका। ओके, यही है आपका फोर्थ मेथड। तो यहाँ पे आपका फिनिश होता है क्या, method for design of signal. अब इसके बाद का जो टॉपिक है वो क्या है आपका, इसके बाद हमें पढ़ना है क्या? इंटरसेक्शन क्या है आपका? इंटरसेक्शन ठीक है, इंटरसेक्शन आपका है इसके बाद। तो ये हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आपका लास्ट है, इसी से रिलेटेड सारी चीजें फिर बची हुई हैं, तो इसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। आज जो भी आपने पढ़ा है बहुत अच्छे से उसको रिवाइज कर लेना है आपको, क्योंकि देखिए आपने जो अभी वेबस्टर मेथड पढ़ा है, ठीक है, देखिए वेबस्टर मेथड ये जो फॉर्मूला है ये पूछा जाता है कभी-कभी, तो आपके पास डायरेक्ट फॉर्मूला रहेगा C naught one one point five L plus five point one minus Y, ठीक है। उसी तरह से आपका ये बाकी चार मेथड है, तो पूछा जाता है सबसे बेस्ट कौन सा, आप वेबस्टर मेथड बता दोगे। तो बस यही सारी चीजें हैं जो छोटी-छोटी आपके एसएससी में डायरेक्ट आपसे पूछ ली जाती हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको परेशान नहीं होना है, बस रिवीजन करते रहना है टाइम टू टाइम और अपनी स्टडी पे फोकस करना है। तो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में एक नई ऊर्जा नए, नए उमंग के साथ। Till then love you all, bye bye.